हेलो गाइस आज की वीडियो में हम बात करेंगे SSE 2 Attara के बारे में इस पूरे वीडियो में हम मेइनली तीन पॉइंट्स को कवर करेंगे पहला पावर ट्रेन, दूसरा परफारमेंस और तीसरा प्रोडक्शन इसे पहले की मैं में में पॉइंट्स पर आओ SSE North America के बारे में कुछ ब्रीफ SSE North America एक American Automobile Manufacturer है जिसे ओनर जैरेट सेलबी के द्वारा फाउंड किया गया था 1998 में तो चलिए अब में पॉइंट्स पर आते हैं पहला पॉइंट है पावर ट्रेन पावर ट्रेन के अंदर हम तीन सब पॉइंट्स पर बात करें होंगे पहला होगा इंजन, दूसरा होगा पावर आउट्पूट और तीसरा होगा ट्रांस्मिशन इंजन SSE 2018 दो तरह के इंजन यूज़ करती है पहला है 6.9 लीटर ट्विन टर्बो चार्ज V8 जो उसने अपने कॉंसेट वर्जन में यूज़ किया था और दूसरा है 5.9 लीटर नेलसन रेसिंग ट्विन टर्बो चार्ज V8 जो उसने अपने प्रोडक्शन मॉडल में यूज़ किया है पावर आउट्पूट ससी टूटारा में आपको अलग-अलग फ्यूल्स पर अलग-अलग पावर आउट्पूट देखने को मिलेंगे जैसे 91 ओक्टेन पर 1350 HP और E85 फ्लेक्स फ्यूल पर 1750 HP ट्रांश्मिशन ससी 218 ने अपने koncept version में अलग transmission यूज़ किया था और अपने production version में अलग transmission कॉनसेट वर्जन ससेट टूटारा में अपने lots पर वर्जन में 7-speed manual और 7-speed automated manual transmission यूज़ किया था अब आते हैं अगले main point performance के उपर सेसी टू अटारा जिरो से 100 किलो मीटर पर आर की स्पीड 2.7 सेकेंड में पकड़ सकती है जो कि कुनेक्ज अगेरा से 0.1 सेकेंड ज्यादा फास्ट है और हाँ मैं आपको एक और बात बताना ही भूल गया जो मुझे वीडियो के सुरुआत में बताना चाहिए था वो यह है कि सेसी टू अटारा 508 किलो मीटर पर आर की स्पीड के साथ फास्टेस कार इन दी वर्ल्ड है मुझे पता है कि आप में से कई लोग यह बात जरूर द्यान देगे कि यह कार 532 किलो मीटर पर आर की स्पीड वीडियो में पकड़ लेती है ऐसा नहीं कि वीडियो गलत है या फिर मैं जो करा हूँ वो गलत है मगर किसी भी कार के टॉप स्पीड को डिकलियर करने के लिए एक अलगी प्रोसीजर होता है उसमें उस कार को दो बार रन किया जाता है और दोनों बार के एवरेज को लेकर उस कार की टॉप स्पीड को डिकलियर किया जाता है और SSE 281 ने अपने एक रन में तो 532 किलो मीटर पर आर की स्पीड अचीव की थी मगर दूसरे रन में उतनी नहीं कर पाई थी इसलिए एवरेज थोरा कम आ गया और ये कार की टॉप स्पीड 508 किलो मीटर पर आर डिकलियर कर दी गई अब आते हैं अगले में पॉइंट प्रोडक्शन के ओपर SSE North America ने SSE 281 के प्रोडक्शन को 100 यूनिट्स तके लिमिटर रखा है वो भी 12 करोड इंडियन रुपीज के प्राइस टेक के साथ इस कार की प्रोडक्शन इंटनी लिमिटर इसलिए है क्योंकि एक लिमिटर प्रोडक्शन हाइपर कार है ठीक है दोस्तो आज के लिए इतना ही अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और हाँ अगर आप मेरे चैनल पर नए है और ऐसी वीडियो देखना पसंद करते है तो मेरे चैनल को सब्स्राइब भी जरूर कर देना झाल आपको लाइब झाल आपको लाइब भी झाल नए है और आपको लाइब झाल आपको लाइब भी जरूर कर देना